ट्रेड के चौके की। और ट्रेड का चौका लगाने के लिए हमारे साथ हैं invest for EDO dot com के आदित्य अग्रवाल और टेक्निकल एनालिस्ट आदित्य अरोड़ा। तो दो आदित्य का कॉम्बो है सृष्टि आज तो, आदित्य प्लस आदित्य।
<laughs> जी बिल्कुल।
आदित्य अरोड़ा से शुरुआत करेंगे। आदित्य, बाजार हम देख रहे हैं थोड़ी रफ्तार पकड़ने की कोशिश कर रहा है, निफ्टी बैंक से बढ़िया सपोर्ट मिल रहा है और इंश्योरेंस स्टॉक्स में रौनक है। आपके आज लिस्ट में बताइए कौन से शेयर हैं, पहले ट्रेड वाले शेयर बताइए, उसके बाद हम बाजार की बात करेंगे।
Good afternoon Abhishek ji, good afternoon everyone. So देखिए, पहला स्टॉक मेरी लिस्ट में HDFC Life ही है। अगर आप देखें तो uh, बाजार में एक सिग्निफिकेंट चेंज आया है इंश्योरेंस स्पेस के तरफ। uh, मार्च की मंदी के बाद uh, सारे इंश्योरेंस स्टॉक्स काफी अच्छा कर रहे हैं, चाहे आप एसबीआई लाइफ की बात करें, आईसीआईसीआई प्रू की बात करें, HDFC Life की बात करें। और चार्ट्स पे भी HDFC Life ने ब्रेकआउट दिया है तो काफी अच्छा लग रहा है। इसको बाय किया जा सकता है सिक्स सिक्सटी पे और स्टॉप लॉस रहेगा 600 का, टारगेट रहेगा 750। दूसरा स्टॉक है ग्रीन पैनल, जिसे 345 में बाय किया जा सकता है, 310 का रहेगा स्टॉप लॉस और 400 का रहेगा टारगेट।
तो ये दो कॉल्स आदित्य अरोड़ा अरोड़ा की तरफ से आते हुए, पर आदित्य अग्रवाल आपसे समझेंगे कि कौन से स्टॉक्स आपके रडार पे हैं।
सृष्टि, मेरे रडार पे भी दो बाई कॉल्स है। मुझे लग रहा है मार्केट में एक शॉर्ट कवरिंग रैली जो चालू हुई है आज और कल में, वो कंटिन्यू होना चाहिए। सो, पहला स्टॉक है Tata Chemicals. स्टॉक एक बहुत लंबे असर से, लंबे समय से एक कंसोलिडेशन फेज पे था। 200 डीएमए के ऊपर निकलने के लिए रेडी है स्टॉक। करंट लेवल्स पे खरीदारी करे, वॉल्यूम्स बहुत अट्रैक्टिव है बाइंग कैंडल्स पे। करंट लेवल्स पे खरीदारी की सलाह रहेगी। ऊपर टारगेट 1055 का रहेगा, नीचे स्टॉप लॉस लगा है 985 का। सेकंड स्टॉक डाबर है। एफएमसीजी स्पेस में से हमने uh, काफी स्टॉक्स को एक्टिविटी uh, उसमें काफी देखी है। डाबर ऑफ लेट थोड़ा सा लल फेज में कंसोलिडेशन चल रहा था। मुझे लग रहा है यहाँ से बाइंग पैटर्न एक इमर्ज हो रहा है डाबर में। लो रिस्क टू रिवॉर्ड है, फेवरेबल है लॉन्ग पोजीशन के लिए। करंट लेवल्स पे खरीदारी करनी चाहिए। 590 का टारगेट रहेगा, नीचे स्टॉप लॉस लगा है 560 का और मुझे लग रहा है आने वाले दिन में अच्छा चाल देखने मिलेगा हमें यहाँ पे।
ठीक है, तो आदित्य अग्रवाल की तरफ से डाबर इंडिया का शेयर आपको खरीदने की सलाह दी जा रही है। 590 का टारगेट होगा, 560 रुपए का स्टॉप लॉस। दो आदित्य थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं आज। वैसे तो हम आदित्य ही बुलाते हैं, लेकिन चूंकि दो हैं तो एक काम करते हैं आज के लिए आदित्य अरोड़ा को अरोड़ा जी बोलते हैं, आदित्य अग्रवाल को अग्रवाल साहब बोल देते हैं। सृष्टि ठीक रहेगा जी?
जी बिल्कुल।
ए स्क्वायर भी बोल सकते हैं अभिषेक जी,
हाँ जी आदित्य जी।
ए स्क्वायर भी बोल सकते हैं। आदित्य अग्रवाल दो ए आते हैं तो ए स्क्वायर भी बोल सकते हैं आप।
<laughs> नहीं नहीं ठीक है, आज थोड़ा सा आपको अतिरिक्त सम्मान हम देंगे।